हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है और आज मैं आप लोगों को Simplepasttense के अंतर्गत Did का यूज बताने जा रहा हूं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। डियर स्टूडेंट्स, आप कई बार Did के यूज में मिस्टेक कर देते हैं, मैंने ये कई बार नोटिस किया है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप Did के यूज में कभी भी गलती नहीं करेंगे, आपसे मिस्टेक्स नहीं होगी। तो आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। Did का यूज कब करते हैं? Simplepasttense में। और simplepasttense sentence क्या होता है? जैसे वह गया, मैंने पढ़ा, मैंने नहीं पढ़ा, क्या तुमने लिखा, ये सभी सेंटेंसेस होते हैं simplepasttense में। लेकिन जब एफर्मेटिव सेंटेंसेस रहता है, जैसे मैं गया तो I went use करते हैं, यानी कि वर्ब टू। उसने खाया, ही एट, मैंने पिया, I drank, वह दौड़ा, ही रैन, मैंने पढ़ाया, I taught. यानी कि एफर्मेटिव सेंटेंसेस में verb two past form of the verb use करते हैं। लेकिन जैसे ही Did का यूज करते हैं तो हमेशा वर्ब वन यूज करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है कि Did के साथ हमेशा वर्ब वन यूज किया जाता है, यानी कि base form of the verb. जैसे ईट है तो ईट यूज होगा, जैसे गो है तो गो यूज होगा, हालांकि सेंटेंस simplepasttense में ही होगा। तो Did का यूज कब किया जाता है? नेगेटिव और Interrogativesentence में। तो दोस्तों आज का पहला सेंटेंस है उसने मेरी मदद नहीं की। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? उसने। सब्जेक्ट का पता कैसे करें? तो अपने मन में पूछिए कौन, किसने, किसने मेरी मदद की? उसने। तो ये क्या है? सब्जेक्ट। तो यहां पर लिखेंगे he did not help me, he did not help me, उसने मेरी मदद नहीं की। तो यहां पर हेल्प नहीं लिखेंगे बल्कि हेल्प लिखेंगे, वर्ब वन। मैंने उसे धोखा नहीं दिया, तो यहां पर लिखेंगे I did not cheat या फिर डिसीव हिम, और यदि फीमेल है तो हर भी लिख सकते हैं। I did not deceive him. क्या तुमने अपना होमवर्क किया? तो यह Interrogativesentence है, इसमें Did को पहले कर देंगे। क्या तुमने अपना होमवर्क किया, यह Interrogativesentence है। इसे यस नो क्वेश्चन भी कहते हैं। इसका आंसर हमेशा यस में होता है या नो में। इसमें क्या बिल्कुल सेंटेंस के शुरू में होता है, और जब क्या सेंटेंस के शुरू में होता है तो कभी व्हाट नहीं लिखते हैं, हमेशा हेल्पिंग वर्ब पहले आता है। चूंकि यह simplepasttense में है, इसमें Did का यूज होता है तो Did को पहले कर देंगे।
Did you, और यहां पर वर्ब क्या है? किया, यानी डू से बनेगा। Do did done होता है, लेकिन हमें वर्ब वन यूज करना है, तो यहां पर लिखेंगे do. Did you do, आप चाहें तो कंप्लीट भी लिख सकते हैं, complete your homework. Did you complete your homework? क्या उन लोगों ने तुम्हारी मदद की? Did they help you? Did they help you? क्या आपने मुझसे पूछा? Did you ask me? Did you ask me? उसने क्या किया? तो यहां पर क्या शुरू में है तो did, सेंटेंस के बीच में क्या रहेगा तो आपको what use करना है, क्वेश्चन वर्ड। तो यहां पर लिखेंगे what, इसके बाद आएगा helping verb did. What did he do? उसने क्या किया? What did he do? तुमने क्या देखा? What did you see? What did you see? तुमने क्या देखा? वे लोग कहाँ गए? कहाँ की इंग्लिश होती है where. Where did they go? Where did they go? आपने मुझे क्यों नहीं पढ़ाया? तो यहां पर लिखेंगे why did you not teach me, और आप चाहें तो शॉर्ट में डिडंट का भी यूज कर सकते हैं। Why didn't you teach me? इसकी कितनी कीमत लगी? तो यहां पर लिखेंगे how much did it cost? How much did it cost? उसने मुझसे बात नहीं की। He did not talk to me. He did not talk to me. तुमने यह कैसे किया? How did you do this? How did you do this? आपने अपना बिजनेस कब शुरू किया? कब यानी कि when did you start, started नहीं होगा, स्टार्ट होगा, your business.
When did you start your business? आपने सच क्यों नहीं बोला? Why did you not speak the truth? Why did you not speak the truth? वह तुमसे क्यों नहीं मिली? Why did she not meet you? Why did she not meet you? और दोस्तों आप लोगों के लिए एक सेंटेंस है, आपने उसे सूचित क्यों नहीं किया? सूचित करना यानी कि इन्फॉर्म। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, कौन सा ऐसा ग्रामेटिकल टर्म है जो आपको समझ में नहीं आता है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। मैं उन टॉपिक्स पर वीडियो बनाऊंगा और आपकी हर एक डाउट को क्लियर करूंगा। आप लोग सभी मेरे चैनल के साथ बने रहिए और जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को जरूर देखें। एक बार प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट करें, आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट मिलेंगे। All right dear students and friends, thanks for watching, have a great day.